हालो फ्रेंड्स, वेलकम टु क्राफ्ट लास फेस्टिवल्स आ रहे हैं, तो चलिए आज हम सीखते हैं कलर्ष डेकोडेट करना, यह मेरे पास चील का कलर्ष है, जिस पर मैं रेड वेलवट का एक फैबरिक पेस्ट करने वाली हूँ, फैबरिक पेस्ट करने के लिए आप ग्लूगन का जैसा मैं कर रही हूँ, और अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है, तो आप फैबरिक ग्लू या फैविकॉल का यूज भी कर सकते हैं, उसको पहला आपने पूरा नाप से कट कर लेना है फैबरिक को, सिरफ हम यहाँ पर जो चौरस पोर्शन है इसका सर्कल में हम उसपे ही फैबरिक लगाएंगे, देखे इस तरह से पूरा अच्छे से इसको पेस्ट करना है और उसके उपर हम डेकॉरेशन करेंगे, अभी फेस्टिवल्स आ रहे हैं, जैसे करवा चौत आ रहा है, नवरात्रे हैं और आगे दिवाली आने वाली है, तो उन सब ओकेश आने वाली हों लेस, जो मेरे पास लेस है वो रेड कलर में चौड़ी लेस है, बहुत ही चौड़ी है वो, अगर आपके पास इस तरह की लेस ना हो, तो आप दो-तिन लेसिस को इकठा करके भी लगा सकते हैं, देखे ये बिल्कुल एक चौड़ी लेस है, और आप इसे दो लेसिस या तीन लेसिस को इकठा करके भी बना सकते हैं, और आप प्लेन इसमें गोल्डन कलर की लेस भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत प्यारी लगेगी, इस तरह से आप ग्लूगन की हल्प से इसे पेस्ट करते, मैंने नीचे चौड़ी लेस लगाई है, ताकि जो भी हमा से कलरफुल लेस है, और इसे में उपर की साइड लगाने वाली हूँ, इस तरह से हमारा उपर नीचे दोनों तरफ से फैबरिक अच्छे से लॉक हो जाएगा और डेकोरेशन बहुत सुन्दर लगेगी, देखे इसकी जगा पर भी आप प्लेन गोल्डन लेस का यूज कर सक सकते हैं, सेम पैटन से, और इसी तरह से आप मिट्टी की कलश को भी कर सकते हैं, कपड़े की जगा आप उसे पेंट कर लें, और इस पर भी आप पेंट कर सकते हैं, एक्रालिक पेंट कोई भी आप इस पर कर सकते हैं, अब जो नेक है उस पर भी मैं ये मल्टी कलर की लेस ल अब हम थोड़ा सा इस पे mirror work करेंगे ताकि इसमें एक traditional look आए और बहुत ही प्यारा ये बहुत ही सुन्दर एक festival look इसमें आ जाए और इसमें मैं जो बीच में distance है वो अपनी finger को measure करके रख रही हूं ताकि हम बिल्कुल equal proportion पे इसे लगा सकें आप चाहें तो circle mirrors का use भी कर सकते ह और size बड़ा ये चोटा ले सकते हैं और mirror से बहुत ही सुन्दर look आ जाता है जब भी आप को traditional काम करते हैं अपनी घर को decorate करने के लिए या कोई ऐसी चीज़ डेकोरेट करने के लिए जो आप festivals के लिए ये weddings के बिए बना रहे हैं अगर आपके पास mirrors नहीं है तो आप अपने पास में जो भी local craft shops होती है बच्चों की stationary shops होते easily मिल जाती है और अगर फिर भी ना मिले तो आप मोतियों का यूज़ भी कर सकते हैं देखे ये लग गए है आप इसके बाद जो step है वो से skip कर सकते हैं बट मैं यहाँ पर outliner का यूज़ करें यह 3D outliner है और इस तरह से मैं इस देखे इस तरह से और आने वाली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी दिवाली से related बहुत सारी ऐसी वीडियो जो आपके बहुत useful होंगे आपके लिए तो जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से कर ले तब तक मैं यह लेस लगा लेती जो हम डोरी कपड़ों में यूज करते हैं सेम डोरी है ये ब्लाउस में जो हम लगाते हैं वही डोरी गोल्डन कलर की है ये जिसे मैं यहां पर यूज कर रही हूँ यहां मैं इसे जिग जैक में लगा रही हूँ आप चाहें तो वेवस की तरह भी लगा सकते हैं वो भी सु देखिए जिसे आप फेस्टिवल्स के लिए वेडिंग्स के लिए अपने घर में डेकोरेशन के लिए यूज कर सकते हैं आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा मुझे जरूर कमेंट्स में लिखके बताईएगा और आप आगे फेस्टिवल्स के लिए कौन-कौन से वीडियो देखना चाहते हैं ये भी मुझे जरूर लिखके बताईएगा और शेर जरूर कीजेगा अपने फ्रेंड्स के साथ अपनी फैमिली पे फेस्बुक पे और वच्टसेप पे थैंक्स पर वॉचिंग